Number of root of the equation is simple बात। करने से पहले एक चीज़ यहाँ पे मेंशन कर दूँगा कि x क्योंकि बेस में है greater than zero and x not equal इतना बात होने के बाद, क्योंकि यहाँ पे मुझे दिख रहा है जो यहाँ टर्म है वही है तो बेस रिवर्स किया मतलब ए लॉग ई सी है तो इसको अपने ए और सी को रिप्लेस कर सकते हैं और इसको लिख सकते हैं सी लॉग रिवर्स किया तो x प्लस थ्री का होल स्क्वायर और ऊपर में कितना आ जाएगा? लॉग एक्स एक्स ये तो कन्वर्ट होके वन हो गया इक्वल टू सिक्सटीन मतलब x प्लस थ्री का होल स्क्वायर सिक्सटीन हो गया। का मतलब क्या हुआ कि x प्लस थ्री या तो फोर होगा या तो x plus three minus four होगा। तो x plus three x equal to कितना आ गया? प्लस वन और एक वैल्यू आ गया माइनस सेवन। क्योंकि मैं शुरुआत में ही कर चुका हूँ कि x क्योंकि बेस में है should be greater than zero तो माइनस सेवन कट गया, x equal to one is the required answer और x इक्वल टू वन मतलब नंबर ऑफ़ सॉल्यूशन आ गया वन। ठीक है अच्छा x इक्वल टू वन भी नहीं ले सकते ओ हो हो। X इक्वल टू वन भी नहीं ले सकते, x इक्वल टू वन भी नहीं ले सकते क्योंकि वो बेस में आ जाएगा। इन बातों का ध्यान रखना मतलब नंबर ऑफ़ roots कितने आए? ज़ीरो। ठीक है? क्या किया? पहले बेस चेंज किया, बेस चेंज करने के बाद दो आंसर है, x माइनस सेवन और x माइनस वन। लेकिन पहले ही डोमेन बच्चों को बता देंगे कि log x का डोमेन, क्योंकि बार बार जो सॉल्यूशन आएगा उसको क्रॉस चेक करना पड़ता है ओरिजिनल से, क्योंकि हम लोग जो सॉल्व करते तो उसमें स्क्वायरिंग करते और उन बातों का ध्यान तो देते नहीं है। तो हमें शुरुआत में ही बच्चे को बता देना पड़ेगा कि जो बेस होता है should be greater than not equal to one. तो दूसरा एक तो निगेटिव आया और दूसरा solution x equal to one ही आएगा, मतलब कोई भी सॉल्यूशन पॉसिबल नहीं है।